दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं ऐसी एक बहुत बड़ी कान की समस्या के बारे में जो बहरेपन का कारण बन सकती है अगर आपने इसको इग्नोर किया। कान के अंदर अगर फंगल इन्फेक्शन हो जाए तो ये बहुत बड़ी समस्या का रूप ले लेती है और इस बीमारी को जाना जाता है ओटोमाइकोसिस के नाम से। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ओटोमाइकोसिस या फंगल इन्फेक्शन कान में क्यों होता है, उसके मुख्य कारण क्या है, आप अपने आप को इस बीमारी से कैसे बचा सकते हैं और इसका इलाज क्या है कि दोबारा से आपको ये परेशान ना करे और इलाज के बाद आपको किन-किन सावधानियों को बरतना चाहिए। तो बने रहे मेरे साथ इस वीडियो में आखिर तक, एक एक करके इन सारी टॉपिक्स को हम कवर करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस बीमारी के लक्षणों के बारे में। बीमारी की शुरुआत कान में हल्के फुल्के भारीपन से होती है। कान में हल्का फुल्का नमी या पानी जैसा आपको महसूस हो सकता है। कई बार बिल्कुल चिपचिपा या पानी जैसा discharge भी कान से आता है। ये इसके शुरुआती लक्षण होते हैं। जैसे जैसे fungus की मात्रा कान के अंदर बढ़ने लगती है, कान के अंदर आप प्रेशर महसूस करने लगते हैं, कान के अंदर आपको ऐसा लगता है कि कुछ भर गया है और आपको कान के अंदर दर्द भी होना शुरू हो जाता है। ये दर्द कभी-कभी बहुत तेज होता है और आपको उस समय फटाफट एक मेडिकल इंटरवेंशन या मेडिकल सलाह की जरूरत होती है। तो अगर आपको ये लक्षण आते हैं तो बिना देर किए आप अपने ईएनटी सर्जन को मिले। तो बात कर लेते हैं कि इसके कारण क्या है, ये एक्चुअल में कान के अंदर fungus आ कहाँ से जाता है और ये इतना ज्यादा fungus कैसे इकट्ठा हो जाता है। तो जनरली अक्सर नमी के दिनों में, खास तौर से बरसात के दिनों में बीमारी ज्यादा होती है, जब हवा के अंदर बहुत ज्यादा मॉइस्चर होता है और ये आपके कान के अंदर चला जाता है। आपके कान की जो बाहरी कैनाल है, जो एक्सटर्नल ईयर है, वहां पे जब नमी बहुत देर तक इकट्ठी रहती है और मॉइस्चर के अंदर अगर कुछ fungus है वो अगर वहां पहुंच जाते हैं तो ये धीरे धीरे वहां पे ग्रो करना शुरू कर देते हैं। अगर आप स्विमिंग करते हैं और आप कुछ एड्स का यूज नहीं करते हैं, आप ईयर प्लग्स का यूज नहीं करते हैं कि पानी कान के अंदर ना जाए, तब भी ये आपको फंगल इन्फेक्शन का कारण बन सकता है। नहाते समय अगर आप कान के ऊपर पानी मारते हैं, बार बार ऐसे करके पानी से कान को अंदर साफ करने की कोशिश करते हैं, तो ये भी एक बड़ा कारण हो जाता है फंगल इन्फेक्शन होने का या ओटोमाइकोसिस के डेवलप होने का। कुछ लोगों की आदत होती है कि ईयरबड से जल्दी जल्दी वो कान को साफ करते हैं। अगर ये ईयरबड गंदा हुआ, इस पर कुछ नमी हुई या इसके ऊपर अंदर ही कोई फंगल इन्फेक्शन का एक छोटा हिस्सा भी कान के अंदर चला गया, तो अपने आप में यहाँ पे बड़ा कारण हो जाता है fungus के ग्रो करने का। एक बात और भी बड़ी कॉमन है, क्योंकि बहुत सारे जितने भी ईयर ड्रॉप्स आते हैं उनमें स्टेरॉइड्स भी होते हैं। तो अगर स्टेरॉइड्स का यूज आप ज़्यादा करते हैं, चाहे वो ईयर ड्रॉप के तौर पे यूज़ करें या अगर वैसे भी आप स्टेरॉइड्स का यूज़ करते हैं और आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर है, तो आपको फंगल इन्फेक्शन कान का बहुत ज़्यादा होने के चांसेस बढ़ जाते हैं।
तो ये तो हमने बात कर ली कारणों के बारे में। अब बात करते हैं कि एक्चुअल में इसका इलाज क्या है और इसके बाद हम बात करेंगे कि आप अपने आप को इससे बचा कैसे सकते हैं। जो इसका इलाज है वो डायग्नोसिस बड़ा आसान है, आपको कोई टेस्ट करने की ज़रूरत होती नहीं है। आप अपने डॉक्टर के पास जब जाते हैं वो सिंपली ऑटोस्कोप डाल के कान के अंदर उसको देख के पता लगा लेता है कि ये fungus है कान के अंदर। ये काले सफ़ेद रंग का fungus कान के अंदर आसानी से दिख जाता है और इलाज के तौर पे डॉक्टर इसको आसानी से निकाल लेता है और उसके बाद आपको कुछ एंटीबायोटिक्स या दूसरी दवाइयाँ और antifungal दवाइयाँ एयर ड्रॉप के तौर पे और खाने के तौर पे भी देता है, जिनको आपको लगातार पूरा कोर्स करना चाहिए, क्योंकि अगर आप इलाज बीच में छोड़ देंगे और पूरा कोर्स नहीं करेंगे तो बीमारी आपको दोबारा से हो सकती है। इसलिए इलाज पूरा करने के बाद भी आप अपने डॉक्टर से अपने कान का चेकअप कराएं और जब डॉक्टर आपका कहे कि अभी ठीक है तभी आप अपनी दवाई बंद करें। इलाज करते समय भी आपको ये ध्यान रखना ज़रूरी है कि कान के अंदर नमी ना जाए, कान पे आप रुई लगा के नहाएं तो फिर आपका बीमारी दोबारा से नहीं होगी। यही इसके प्रिवेंशंस हैं कि नमी के दिनों में कान पे कोशिश करें कि कान को सूखा रखें, गीला ना होने दें। नहाते समय कान पे रुई लगा लें, नारियल का तेल में या सरसों के तेल में थोड़ा सा कॉटन गॉज गीला करके उसके कान पे लगा लें सो that वो अंदर नमी को ना जाने दें। स्टेरॉइड्स का यूज़ ना करें और स्विमिंग करते समय एयर प्लग्स का इस्तेमाल करें। तो इस तरीके से आप Otomycosis या कान के fungus की बीमारी से अपने आप को बचा सकते हैं। अगर आपने इस पर ध्यान नहीं दिया तो ये वाकई बहरेपन का कारण बन सकती है, आपके कान का हियरिंग लॉस हो सकता है और ये एक बहुत बड़ा कारण है बहरेपन का। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वाकई ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो उसको शेयर ज़रूर कर लें, लाइक भी कर लें और बेल आइकन का बटन दबा लें सो that इस तरह के मेडिकल इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको समय पे मिलते रहें। Thank you, धन्यवाद।